Recently बहुत ज़दा कमेंट आ रहा था इसी प्रोब्लम पे Due to multiple community guideline violations, you are temporary prevented from sending and receiving messages, view details, senior app notification आप सभी इतना ज़दा कमेंट करो और मैं उस topic पर वीडियो न बनाओ, ऐसा तो हो ही नहीं सकता So guys, आप सभी के इतना ज़दा कमेंट को देखते हुए, मैंने decide क्या कि आप सभी के लिए एक detail में वीडियो बना दू So guys, आज के इस वीडियो में मैं fully detail में बताऊंगा कि ये problem होता क्यों है और आप सभी इस problem को solve कैसे कर सकते हो So guys, ये वीडियो बहुत ज़दा important होने वाला है, so guys, इस वीडियो को last तक जरूर से देख लेना चलिए guys, वीडियो को सुरू करते है Well guys, इस problem में आप किसी को message send नहीं कर पाओगे, नहीं message को receive कर पाओगे और कभी-कभी आप किसी के वीडियो में भी comment नहीं कर सकते और नहीं अपने ID पर वीडियो को upload कर पाओगे Now the question is, ये problem होता क्यों है? Why this problem happens? Guys, according to TikTok, ये problem आपके content और आपके message के कारण से होता है या आपका account temporary suspended होगा तभी ये problem आता है Now the question is, ये problem message and content के बज़ा से कैसे होता है? दोस्तों आप अपने वीडियो में या message में dangerous activity या fraud और scam कुछ भी करते हो जो TikTok पर allow नहीं होता है तो guys, आपको TikTok के तरफ से rules को violet करने के कारण TikTok community guideline strike देता है और community guidelines के कारण आप message नहीं send कर पाओगे नहीं message को receive कर पाओगे Well guys, ये problem permanent नहीं होता है ये problem temporary होता है जो कुछी दिनों के लिए होता है But guys, ये problem आपके ID में से solve नहीं हुआ है तो guys, मैं 2-3 step बताऊंगा जो आप सभी को follow करना है और guys, एक भी step को miss मत करना So, दोस्तो इस problem को solve करने के लिए दोस्तो आप सभी को simply से play store को open कर लेना है दोस्तो play store को open करने के बाद आप सभी को search बार में जा कर आप सभी को tiktok search कर देना है आप सबी को Settings and Privacy वाले option पर Click कर देना है दोस्तो उस पर click करने के बाद आप सबीको कुछ tadi interface देखने को मिलेगा तो guys सुब थोड़ा सा scroll करनाह दोस्तो उसके बाद आप सभी को simply से थोरा सा स्क्रूल करना है दोस्तो इस्क्रूल करने के बाद आप सभी को एक option देखने को मिल रहा होगा direct message का तो दोस्तो आप सभी को simply से उसी वाले option पर direct message वाले option पर click कर देना है दोस्तो उस पर click करने के बाद कुछ ऐसा interface देखने को मिले तो गाइस आप सभी को सिंपली से यहां सबसे नीचे आप सभी को इस यूर प्रोब्लम रिसोल्वड तो गाइस आप सभी को सिंपली से नो बाले अप्शन पर क्लिक कर देना है तो उस पर क्लिक करने के बाद आप सभी को सिंपली से नीचे दिख रहा होगा Need more help दोस्तो उस बाले option पर click कर देना है दोस्तो उसके बाद आप सभी को कुछ ऐसा interface देखने को मिल जाएगा So दोस्तो यहाँ पर problem को type करना होता है So दोस्तो आप सभी को क्या type करना है वो मैं description box में दे दूंगा नहीं तो आप सभी screen पर से भी देखकर same to same लिख सकते हो copy करके So दोस्तो यहाँ पर आप सभी को type करना है Hello TikTok team I am sorry for my mistake I can't send and receive message on my account Please TikTok team I kindly request you to unlock my ID from this problem उसके बाद आप सभी को sub से नीचे लिख देना है Thank you दोस्तो उसके बाद आप सभी को proof को submit करना होता है उसके लिए आप सभी को gallery जैसा icon है उस पर आप सभी को click कर देना है उसके बाद आप सभी को gallery में जाकर उसी screenshot को select कर लेना है जैसा कि मैंने लिया हूँ screenshot जैसा कि मैंने message send किया था और वो message नहीं गया था और नीचे due to वाला region लिखा हुआ आ रहा था उसका मैंने screenshot लेकर मैं यहाँ पर submit कर दूँगा जो दोस्तो आप सभी देख सकतो कि मैंने उस proof को उस screenshot को मैंने submit कर दिया उसके बाद आप सभी को simply से लिखा हुआ आ रहा होगा submit का उस पर आप सभी को simply से click कर देना है दोस्तो submit बर click करने के बाद आप सभी को थोरा सा wait करना है उसके बाद आप सभी को कुछ नया interface आप सभी को देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो इसके बाद TikTok team review करेगा आपका feedback का और आपका problem को solve कर देगा तब तक आप सभी को simply wait करना है उसके बाद यह problem TikTok automatically सही कर देगा प्राइवेसी वाले option पर click करना है आप सभी को second वाले privacy पर click करके उसके बाद आप सभी को messaging पर click करना है और उसके बाद आप सभी को no one पर tick लागा होगा तक के लिए बाई बाई